यह देखें, आपको यह 20-25 मिनिट में चिकन लेमान पेपर, लेकिन यह हमारे इस तैरि में हमने तियार किया है, अपने ही जाएके के लिए तो बिल्गुल इसी तरहां से तैयार करें, हमारे तरीके से, सलेम अलेकुम, चैनल जाएका दिली छह में, आज हम बनाने वाले हैं, यह अकसर बनाय जाता है बॉनलेस चिकन के साथ लेकिन हम बना रहे हैं इसको बॉन के साथ 600 गरम हमारे पस चिकन है थोड़े बड़े पीशिस लिए हैं और हमारा यह बॉन के साथ है दो के हमने इसको खुश होने के लिए छोड़ दिया था और अब हम इसमें बिलाते हैं थोड़े से मसाले तो सबसे पहले हम इसमें डाल देते हैं 1 टीस्पून ओनियन पेस्ट जबके सकेंदर ओनियन पाउडर जाता है लेकिन हम यह आपकी सहुलत के लिए बता रहे हैं कि आप इसको पेस्ट के साथ बना सकते हैं और 1 टीस्पून ही अधरक का पेस्ट डालेगे और 1 टीस्पून ही हम इसमें डालेंगे लस्टन का पेस्ट इन तीनों चीजों के जाते हैं सकेंदर पाउडर और अब इसमें डालते हैं हम ये थोड़े से पाउडर मसाले सबसे पहले हमारे पास है वन टीस्पून पैप्रिका पाउडर इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जायागा हमारे सम्मिनास कीचन टीप्स पे इसकी वीडियो अप्लोड है हाफ टीस्पून हमने नमक लिया है क्वाटर टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर लिया है क्वाटर टीस्पून ही हमने यह चिली फ्लैक्स लिया है और क्वाटर टीस्पून ही हमने यह और इगनो लिया है इसको मिक्स कर देते हैं आप मिक्स हब्स या पिज़ा सीजनिंग को अच्छे से मिक्स करना है यह बहुत ही कम टाइम के लिए पकाया जाता है इसको मैरीनेशन में आप पूरी रात के लिए यह चार से छह गंटे के लिए छोड़ सकते हैं फटा फट भी बना सकते हैं हाथो हाथ लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा ज्यादा देर के लिए कुक क करना होगा अच्छे से मिक्स करके इसको हम डखके छोड़ देते हैं एक गंटे के लिए हमने एक नोनिश्टिक पैन ले लिए है लिड़ वाला ले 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 तो ज्यादा अच्छा है और यह देखें चिकन दिख रहा है कितना लाजावाब साभी से ही तो इसमें हम डाल देते ठंडा होगा पैन तो चिकन पानी छोड़ देगा जो सही नहीं रहेगा जो बड़े पीस हैं जिनके अंदर कर्ट्स हैं उनके अंदर अच्छे से मसाला इस तरह से आप भर लेए जब आप रखें ऐसी अवाज आनी चाहिए सब पीस हम इसमें अरेंज कर देंगे वो साइड रखें जो सबसे बड़ी साइड हो और यह जो बॉल के अंदर है बहुत ही ज्यादा बढ़िया फ्लेवर यह भी हम अच्छे से पहुंच के डाल देंगे इनी पीसिस के ऊपर इसको पकने देते हैं एक साइड से अभी फ्लेम फूल था अब हमने मिदियम कर दिया है एक साइ से हम इसको साथ से आट मिनिट यानि नीचे अच्छा सा डोट आ जाने तक पकाएंगे शे मिनट के करीब हो गया है हमने क्वाटर टी स्पून के करीब बिलेक पेपर पावडर ऊपर से डाला है क्योंकि थोड़ा सा मिर्च कम थी थोड़ी मिर्च हमारे जायके के साब से तो अब हम क्या करते हैं अभी हमने इसको 6-7 मिनट खोल कर पकाया है लेकिन अब हम इसको कवर कर देते हैं क्योंकि अब हमारे चिकन के अंदर नमी कम है यानि के पानी खुश्क होने चला है तो अब हम इसको कवर करेंगे लेकिन सिरिफ इतनी सी देर के लिए ही हम चिकन को कवर दिया था हमने इसको और आब आप देखें आप इसको चप भी सकते हैं इस वक्त आपके मुताबिक कुछ नहीं है तो डाल सकते हैं इसमें ब्लैक पेपर पाउडर यह थोड़ा खटा होता है थोड़ा सही स्पाइसी होता है यह देखें चिकन एक दम से गल गया है और यह बस इतना ही सो .. गला होना चाहिए इतना सॉफ्ट नहीं गला है तो सिरीफ आप और कर दीजी कम है आपको कुछ नहीं करना है थोड़ा ती खपन कम है इसलिए छे इसमें म्एरच डाल देते हैं दो से तीन डाल देते हैं, एक नीबु लिया है, जिसको मैं इस तरह से कर लिया है, ये डाल देते हैं, और आप चाहें तो इसमें लेमन जेस्ट डाल सकते हैं, यू लेकर सिरिफ ये हरा वाला इस सग इसके आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये स्लाइस डाले हैं, ये भी अप आप हम पकाएंगे इसको slow flame पर ये देखें आपको ये 20-25 मिनिट में चिकन लेमन पेपर लेकिन ये हमारे ही स्टाइल में हमने तियार किया है अपने ही जाइगे के लिए तो बिल्कुल इसी तरह से तयार करें हमारे ये देखें चिकन लेमन पेपर बिल्कुल तियार है हमारे इस टाइल में हमने इस मसाल में थोड़ा सा रद्दो बदल किया है अपने जायगे को मताबिक आप भी कर सकते हैं तो यह जरूर बनाए हमारे तरीके से बनाए हमारी होसला फजाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे लेमन पेपर चिकन को लाइक करना आप बिल्कुल न क्या हम पीर्ह如果 भी हम नहाजे थिर्थ बनाए हमारे तरीके से बेल रदलेतक बंण Glenn शनल को सब्सक्राइब चाली भीभेवेवे थार्पल बास जाणका हमारे बिल्दू उट falou जह सकते हमारे तो प्याजङे प्याए हमारे जाख नहीं, हमारे मारे तो बनाए हमारे मैं आख